मैं भारत को भारती अता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ आईवेधी कुप्चार के सभी दर्शकों को साधर बन दे आज हम जानेंगे चहरे पर निखार लाने वाले उन घड़ेलू नुसकों के बारे में और मा शायद आपको मालूम नहीं है कि मादूरी दीख्षिती या हेमा माली या कोई भी फिल्वी हिरोई लक्स से नहीं नहाती साबून से नहीं नहाती तो आप पूझेंगे मुझको बहुत माली मुझको पता चला अभी कुछ दिन पहले बंबई में मेरा एक व्याठ्यान हुआ था जुहू में और जुहू वो जगह है जहां हिंदोस्तान के ये फिल्मी हिरो हिरोई जादा रहते व्याठ्यान कैसे हुआ एक कोई फिल्मी हिरो है उनका नाम धर्मेल उन्होंने मेरे व् कैसेट सुनने के लिए मैंने 10 घंटे गारी चलाई और घर नहीं गया जब तक कैसेट खतम नहीं हो एक बहुत अच्छी बात है क्या लगा आपको मैं आपका एक व्याक्ष्यान करना चाहता हूं जरूर करिए मैं आँगा क्या आपकी फीस क्या है मैं और फीस नहीं लेता के बीच में वहां उन्होंने व्याक्ष्यान रखा मैं गया जारा लोग तो नहीं आए कुछ 25-30 लोग आए उनके बीच में बीटिंग हुई बात्चीत हुई बहुत सारे सवाल पूछे जब खतम हो गए उनके सवाल तो मैंने उनसे कहा कि अब में एक सवाल पूछूँगा तो हेवारानीसा मैंने पूछा कि आप मुझे बताओ क्या है लख से नहाती हो नहीं है लाइफ बाव से नहाती हो नहीं कहने से नहाती हो नहीं मैंने कआ आप नहाती भी हो तो कहने लगी नहाती तो रोजु्ट जो किसे तो उन्हों ने बताया चले के आते में मलाई डालके नहाती है तो मैंने लगे आज अगर आप बेसन मे तो ये बात पूरे देश को क्यों नही बताती है जो लगे डर लगता मैंने बादल लगता कि अगर हिंदोस्तान की सभी बहनों ने बेसन में मलाई बाल कर नहना शुरू किया उस सब हिमामाल नहीं हो जाएगा तुम यही तो कुरसी ख़द्रे में पड़ जाएगा तो आप यह जान लीजिए कोई भी फिल्मी हिरोईन साबूं से नहाती क्यों उसका कारण है जितने साबूं हैं वो बनते हैं कास्टिक सोडा से और कास्टिक सोडा शरीर की तचा के लिए बहुत खराब होता है और आप यह चाहर के प्रयोग करिए साबूं से नहाईए नहाने के बीस मिनट के बाद जब आपका शरीर सूख जा चाहे जितना पानी डालिए धुलता नहीं इसलिए साबूं सबसे रग्दी चीज है तब आप कूछेंगे बेस्ट क्वालिटी क्या है बेस्ट क्वालिटी है मुलतानी मिट्टी मिलती है अभी भी इस देश में खरीद लाईए बादार से क्या करें उसका मुलतानी मिट्टी को दही में डाल दीजे रात को या दही की ताक में डाल दीजे सबेरे तक एक दब मुलाइम हो जाएगी उसको पेस्ट बनाईए शरीर पर ऐसे ही लगाईए जैसे साबून लगाते हैं और नहा लीजे गरम पानी से एक दम फ्रेश हो जाएगा दूसरा तरीका चमे का आता माने बेसन उसमें मलाई मिलाईए पेस्ट बनाईए उसको रगड़िया और उससे नहाईए तीसरा तरीका आप जो है अपने घर में ले आईए मसूर की दाल का आता मसूर की दाल होती है उसको पिसलाईए उसका आता बंता उसमें शहद मिलाईए मद मिलाईए और उसका पेस्ट बनाके उससे शरीर को लगाईए और गरम पानी से नहाईए आपकी इसकी नेक बंब साफ्ट हो जाए चौथा तरीका मुल्ता निमित्ती लीजिए अरीठा का पाउडर लीजिए शीका का ही पाउडर लीजिए तीनों को बराबर बराबर मात्रा में मिलाईए बिब्बे में बंद करके रखिए एक साल तक इसका कुछ नहीं बिगड़ता नहाने के 20 मिनट पहले एक चमच पाउडर एक गिलास पानी में डाल दीजिए और उस पानी से तहले श्रीर के बाल धो लीजिए आपके बाल तूपना बंद हो जाएंगे और फिर उसी पानी से शरीर से नहाल लीजिए आप कोई साबुन लगाने की कभी जरूरती महसूस नहीं होगी और आपको मैं बता हूँ सबसे अच्छा आपके यहां अकोला में गाय के गोवर से एक साबुन बनता और गाय के गोवर से जो साबुन बनता है पिछली बार में आया था यहां से खरीब के ले गया और मैंने मेरे सब दोस्तों को बाटा मैं भी नहाता हूँ मैं आपको सच बता हूँ कि उस साबुन से नहाने के दस मिनत के बाद शरीर में से खुश्मू निकल भी पिर एक दिन मैं पुराने कुछ गरंट खोजे तो मुझे पता चला कि हिंदूस्तान में जब यग किया जाका था तो किसी भी राजा को यग करने से पहले गोवर से इसनान करना ज़रू भी होता था बग्दान राम ने भी यही किया था जब भग्वान राम ने यभी किया तो गोगर से इसनान किया था तब यभी करने के लिए बैठ काई थे तो शास्त्रों में इसका वर्मन है और गोगर से इसनान करना बहुत उंची बात है आपके घर में अगर देसी गाय तो उसके गोगर से आप सीधे इस्नान कर सकते हैं नहीं है तो आपके अकॉला नाँ में बनता है इतना अच्छा साबुन और अगर आप वो ख़री देंगे तो पैसा कहा जाेगा अकॉला का पैसा यही रहने वाला और वो साबन यहां के किसी गोशाला में बनता तो आपका दिया गया पैसा जाएगा कहां गोशाला में जाने वाले उस गोशाला को चलाने वाले कुछ भाईयों को रोजगार मिलेगा और मेरी तो कलतना है कि ऐसी कोशा लाँ गाँ गाँ गली गली घर घर में खुल जाए और उनमें से ये बोगर निकलेगा साबून भी बनेगा दूद बनेगा घी निकलेगा चाक्या नहीं होगा तुरे हिंदुस्तान की अर्थ में वसका बदल सकती है तो आप ये फालतू के स आपन खरीदना बंद करिये मुल्तानी मिट्टी से नहीं है अरीधा शीका काही मुल्तानी मिट्टी के ताउडर से नहीं है या फिर चने के आते से नहीं है